आज आपके लिए बहुत ही खास है और इस सेशन में हमने फिजिक्स का अभ्याए छे से कुछ कोर्षन सेलेक्ट करके लाए है जो आपके आने वाली बोर्ट परिक्षा के लिए काफी भीवी आई साबित होगा तो चलिए हमारा यह अध्याए जो है डिवल नेचर ऑफ मैटर एंड रेडियेशन ठीक है इस पर अधारित है हमारा तो इस सेशन में हम अध्याए सेवन तो चलिए इस लाइब सेशन को इंज्वाए करते हैं करता है फोटोन के मुख्य गुन बताए स्टेट दा इंपोर्टेंट प्रोपर्टी जब फोटोन तो चलिए हम देखते हैं इस कोश्चन का सोल्ईशन क्या होगा ठीक है तो देखिए काता है हमारा कि आउंस्टीन के नुसार आइंस्टीन के नुसार बीकरन उर्जा पैकेट को पहले हम फोटोन करते थे यह सरपतम आइंस्टीन ने बताया था कि बीकरन उर्जा पैकेट जो होता इसको फोटोन के नाफ्ज जानते हैं लेकिन कुछ समय के बाद यह पाया गिया कि बिद्दुचुम्बक की अन्योन किरिया का बिनिमाइक कन जो होता है वो हमारा फोटोन कहलाता है ठीक है और यह फोटोन का दूसरा कोश्चन देखते हैं और यह काफी अच्छा कोश्चन है कोश्चन नंबर दूसरा एक्जामिनेशन में कोश्चन आने वाला सावित हो सकता है भीवियाई सावित हो सकता है गती जूरजा के पद में दब ब्रोगली तरंग की लंबाई लिखे रायट डा लेंथ इन टर्मस अब काइनेटिक इनर्जी तो चलिए इसका हम डेरिवेशन देखते हैं और अपने सांदार तरीके से इसका डेरिवेशन शुरुआत करता हूं तो देखिए सबसे पहले हम जानते हैं कि काइनेटिक इनर्जी बराबर जो होता है हाप MbA2 होता है इसको हमने समिक दिया और यहां से हमने भी कामान निकाल लिया ठीक है हमने क्या किया इस भी कामान निकाल लिया जो आया हमारा हमारा हम एक्वेशन फर्स्ट है उसमें हम भी कामान रखेंगे तो हम जब भी कामान रखेंगे था हमारा काइनेटिक इनर्जी बराबर जो हो जाएगा और इसके आगे solution में के cross multiplication करेगे तो दू गुना के यी हो जाएगा और यहां एम गुने h square बटा यहां m square बटा lambda square यहां m answer में कट जाएगा और हमने lambda square का मान निकाला तो h square बटा 2m into kinetic energy और यहां lambda ब्राबर जो हो जाएगा h square बटा 2m into e होगा जहां h जो होगा हमारा plank constant होगा m जो होगा हमारा mass होगा और e जो होगा हमारा kinetic energy होगा तीस प्रकाल से हमने डीब रोगली बेवलेंद का बेंजेक हमने प्राप्त कर लिया काइनेटिक इनर्जी के फॉर्म में तो चलिए अब हम देखते हैं अगला कोस्टन अमारे लिए क्या है करता है कि देली आबिर्थी कारी फलने निरोध बिभव की परिभासा बताई एक कोस यदि अगले पहले हम देखते है तरस ल्ट्री के बारे में जान्कारी लेते हैं कि है क्या तो जैसा देखिए आपके स्क्रीन पोर्ड पे दिख रहा होगा कि औरे राक्तित बीकरन की हुए नियुंतम आबिर्ति जिसके नीचे की आबिर्ति के लिए परकासी औलक्रोन के सता से उसर्जन नहीं होता है, तो नियुंतम आबिर्ति जो है हमारा Columbus Frequency यानि की देहली आबिर्ति कहलाता है, चैनलि इसका दूसरा डेरिवेशन हम देखते हैं, डेफिनिशन देखते हैं, वर्ख फंक्शन का, कहता हुआ नियूंतम उर्जा जो सता से इलेक्ट्रोन के उत्सर्जन के लिए आवस्तक्त होती है, उस सता का कारिफलन का लाता है, तो चलिए इस हमने वर्ख फंक्शन का डेफिनिशन देखा, प्रकास प्रकास विद्धुत प्रभाव के कारण उत्पन धारा का विरोध के लिए प्रकास प्रकास पैदुत ट्यूब में उत्पन विवांतर को हम निरोध विवव करते हैं और यहाँ K max ब्रावर H new minus phi होता है यह हमारा formula आता है तो इस प्रकार से हमने तेनों का derivation किये अब आपके सामने देखिए numericals है और ये numericals BBI सावित हो सकती है जाता यदि एक electron की गती जूरजा जो है 120 electron volt है तो उसका संबेग और दब रोगली तंगदर ग्याद करे जहां plank constant है 6.6 दूने 10 दूट पर मैनस 34 joule into second और mass of electron जो है 9.1 into 10 दूट पर मैनस 31 kg है देखिए अब इसका derivation देखते हैं question कैसे बनेगा हमारा दिया हुआ है kinetic energy ब्रावर 120 electron volt और 1 electron volt ब्रावर जो होता है 1.6 दूने 10 दूट पर मैनस 19 joule होता है और ये kinetic energy का formula P square by 2 में हमें P square count करना है यहां 2 km आएगा और यहां हो जाएगा 2 गुने और यहां पर हमने के का मान रखा और यहां electron of mass रखा सबको calculation करने के बाद lastly जो है हमारा ये देखिए P बरावर जो है ये पहला step है हमने calculation किया फिर दूसरा step का calculation किया फिर दूसरा डेरिवेशन हमको क्या है कहता है कि लेमडा बरावर H बटा P तो है ह का मान रखा और ये हम P का मान हमने लाया था इसको रखा और इसका calculation करने के बाद इसका value जो आया है 1.12 इंटू 10 डेवेशन पर माइनस 5 मीटर आया तीस प्रकार में हमने इस question में देखा कि हमारा संभेग और दब्रोगली बेवलेंद कैसे count किया जाता है किसी electron का आप देखें पांच माँ प्रस्ण है और ये आपका बेवी आई भी सावित हो सकता है कहता है एक electron एक photon का तरंगदर एक नैनो मीटर है एक नैनो मीटर है तो संभेग याद करें तो जैसा कि देखिए आपके शामने बेंजक है lambda ब्रावर h बटा पी 1 यानि P1 ब्रावर h ब्रावर लेमडा 1 और lambda 2 ब्रावर h ब्रावर h ब्रावर लेमडा 2 और यहां दोनों का तरंगदर इक्वल है अर्थात है हमारा यहां P1 ब्रावर P2 होगा यहीं कि एक electron की और एक photon की संभेग बरावर होगी कब जब उस photon का तरंगदर भी बरावर होगा ठीक है तो चलिए इस तरह से हमने अध्याय 7 का कुछ short question देखा तो मिलते हैं अगले वीडियो में और यह सभी question जो है आपके लिए काफ़ी भी भी आई सावित होगा तो इस session में हमने प्रमुक question लाया उसे देखिएगा और फिर enjoy किजिएगा best of luck